Hello guys what's up this is Rishabh Jain और यार आज हम करने वाले हैं आपकी फर्स्ट फ्लाइट बुक का first chapter A letter to God. इसके राइटर हैं जी एल फ्यून्स जो कि एक मैक्सिकन राइटर हैं और ये मैक्सिको की ही स्टोरी है। यार सबसे पहले तो ना मैं आपको इस चैप्टर की एक डिटेल्ड समरी बताऊंगा, उसके बाद हम एनसीईआरटी के थ्रू जा रहे होंगे और आपकी लाइन बाय लाइन देख रहे होंगे कौन सी इंपॉर्टेंट लाइन है, कौन सी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, वो वो मैं आपको हाईलाइट करवा दूंगा। और यार इस चैप्टर के बेस्ट नोट्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी 99% है, वो तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल ही जाएंगे, वहां से डाउनलोड जरूर कर लेना। और यार ऐसा पढ़ाऊंगा कि मज़ा आ जाएगा, इसके बाद एनसीईआरटी से रीडिंग करने की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यार शुरू करते हैं। तो यार सबसे पहले तो स्टोरी के थीम के बारे में बात कर लेते हैं। स्टोरी के दो थीम है। पहला जो थीम है वो ये है कि अगर हमारा फेथ स्ट्रांग है, विश्वास स्ट्रांग है, तो हम जो चाहते हैं उस चीज़ को पा सकते हैं। स्टोरी में भी ऐसा ही होगा, जो लेंचो है उसका फेथ गॉड पर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और वो उनसे हेल्प मांगेगा और एक्चुअल में उसकी हेल्प होगी। वो कैसे होगी ये हम देखेंगे। जो दूसरा थीम है वो ये हैगा, वो हैगा ह्यूमन नेचर से रिलेटेड। यार कई बार आपने सुना होगा कि अच्छा करने गए उल्टा बुरा हो गया, तो ऐसा है कि कई बार हम हेल्प करते हैं किसी की और वो जो है ग्रेटफुल होने के बजाय सामने वाला हमारी ही बुराई करता है। तो ये ह्यूमन नेचर है, कॉन्फ्लिक्ट इन ह्यूमन नेचर, तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो यार शुरू करते हैं स्टोरी को। तो यार स्टोरी की शुरुआत होती है लेंचो के साथ। लेंचो एक पुअर और हार्ड वर्किंग फार्मर है जिसकी लिविंग का एक ही सोर्स है, उसके कॉर्नफील्ड्स। वो अपनी फैमिली के साथ क्रेस्ट पर रहता है। क्रेस्ट क्या होती है? एक छोटी सी हिल के टॉप को क्रेस्ट कहते हैं, जहां से उसके कॉर्न के फील्ड्स और नीचे बहती हुई रिवर बहुत ही ब्यूटीफुल दिखाई देती है। लेंचो के कुछ सन्स हैं, जो उसके बड़े सन्स हैं वो जो है फील्ड में काम कर रहे हैं और जो छोटे सन्स हैं वो पास में ही खेल रहे हैं। सुबह से ना लेंचो जो है आसमान की तरफ देख रहा है। क्यों देख रहा है? क्योंकि उसके जो फील्ड्स हैं ना उन्हें बारिश की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और वो नॉर्थ ईस्ट दिशा में जो है टकटकी लगाकर देख रहा है। इंटीमेटली, इंटीमेटली का मतलब होता है टकटकी लगाकर देखना। क्यों देख रहे हैं उसी डायरेक्शन में? यार जितने भी फार्मर्स होते हैं ना उन्हें इस चीज़ का अंदाज़ा होता है कि कौन सी डायरेक्शन से मानसून आता है, कौन सी डायरेक्शन से बादल आते हैं। और वो अपनी वाइफ से बोलता है कि आज कुछ बारिश होने के चांसेस हैं। तो उसकी वाइफ बोलती है यस गॉड विलिंग, अगर भगवान ने चाहा तो। तो यहीं से पता लगना स्टार्ट हो जाता है कि उन्हें भगवान पर बहुत विश्वास है। तभी जो है जो बच्चे हैं उनकी मदर उन्हें डिनर के लिए बुला लेती है और वो सब डिनर के लिए चले जाते हैं। वो डिनर कर ही रहे होते हैं तभी तभी जो है ना अचानक से बारिश स्टार्ट हो जाती है, बड़ी बड़ी रेन ड्रॉप्स गिरनी स्टार्ट हो जाती हैं और लेंचो खुश हो जाता है। वो बाहर जाता है बारिश का आनंद लेने के लिए और वापस आकर बोलता है कि ये बारिश की बूंदें नहीं गिर रही हैं बल्कि न्यू कॉइन्स गिर रहे हैं, यानी कि ऐसा लग रहा है जैसे पैसे की बारिश हो रही हो। क्यों? क्योंकि यार उस बारिश से ना उसके फील्ड्स जो हैं वो अच्छे होंगे और जिसकी मदद से वो पैसा कमा पाएगा। ओके, तो लेंचो खुश हो जाता है। लेकिन यार अचानक से जो बारिश है ना वो एक हेल स्टॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। हेल स्टॉर्म का मतलब यार बड़े बड़े ओले गिरने लग जाते हैं, ओलों की बारिश, जिससे लेंचो के जो फील्ड्स हैं ना वो पूरी तरह तबाह हो जाते हैं और ऐसा लगता है जैसे कि उसके फील्ड्स के ऊपर किसी ने नमक की चादर बिछा रखी हो।
जो लेंचो है ना वो बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है, ठीक है, लेकिन अभी भी उसके मन में एक होप होती है, वो होती है हेल्प फ्रॉम गॉड, कि भगवान जी मेरी ज़रूर मदद करेंगे। ओके, तो वो क्या करता है, एक लेटर लिखता है गॉड को। उसमें क्या लिखता है कि गॉड अगर आप मेरी हेल्प नहीं करेंगे तो मैं और मेरी फैमिली इस साल भूखे रह जाएंगे, क्योंकि हेल स्टॉर्म से मेरी सारी क्रॉप्स खराब हो गई हैं। तो इसलिए मुझे आपसे हंड्रेड पीसोस की ज़रूरत है ताकि मैं अपने क्रॉप्स को दोबारा से सो कर सकूँ, अपने फील्ड्स को, और जब तक नई हार्वेस्ट नहीं आ जाती तब तक के लिए सर्वाइव कर सकूँ। वो क्या करता है, उस लेटर को ले जाकर पास ही के टाउन के एक पोस्ट ऑफिस में मेल कराता है। अब उस लेटर को एक पोस्टमैन पढ़ता है तो वो बहुत ज़ोरों से हंसने लगता है, क्योंकि उसने तो ऐसा एड्रेस अपने करियर में कभी देखा ही नहीं था। लेकिन जब वो उसे पोस्ट मास्टर को दिखाता है तो पहली बारी में तो वो भी बहुत तेज हंसता है। जो पोस्ट मास्टर था ना वो एक फैट एमिएबल फेलो था, यानी कि फ्रेंडली इंसान था, खुश मिजाज आदमी था। लेकिन ना फिर वो अचानक से सीरियस हो जाता है। उसने अपनी जिंदगी में किसी भी आदमी को भगवान पर इतना विश्वास करते हुए नहीं देखा होता। वो लेंचो के फेथ की रिस्पेक्ट करता है और लेंचो का फेथ भगवान से ना हिले इसके लिए वो उसकी हेल्प करने का डिसाइड करता है। यार जो पोस्टमैन होता है ना वो अपनी सैलरी का एक पार्ट कंट्रीब्यूट करता है, अपने फ्रेंड्स और एम्प्लॉयज से हेल्प मांगता है। ऑल इन ऑल वो सिर्फ सेवेंटी पीसोस इकट्ठे कर पाता है। वो उन्हें एक एनवलप में डालता है, उस पर गॉड लिखकर लेंचो को भेज देता है। अगले संडे जब लेंचो अपना लेटर कलेक्ट करने के लिए आता है तब जो है ना पोस्टमैन उसे अपने हाथ से वो लेटर देता है, और जो पोस्ट मास्टर वो अपने ऑफिस से लेंचो को देख रहा होता है, क्योंकि उसने एक अच्छा काम किया होता है, इस वजह से वो बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड फील कर रहा होता है और वो लेंचो के एक्सप्रेशंस देखना चाहता है। लेकिन लेंचो जैसे ही पैसे गिनता है, लेंचो जो है ना वो सबसे पहले तो लेटर देख के बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं होता, क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा फर्म बिलीव था गॉड पे। लेकिन जब वो पैसे गिनता है तो वो एंग्री हो जाता है, गुस्सा हो जाता है, क्योंकि उसमें तो कम पैसे थे, सौ नहीं थे पूरे। तो वो क्या करता है, तुरंत एक दूसरा लेटर लिखना स्टार्ट कर देता है, उसमें वो आ, आ, उसे जो है वो पोस्ट करके चला जाता है। और जब पोस्ट मास्टर आकर उस लेटर को पढ़ता है तो उसमें लिखा होता है, गॉड मैंने जो आपसे हंड्रेड पीस मांगे थे उसमें से सिर्फ सेवेंटी मुझ तक पहुंचे हैं, कृपया मुझे बाकी के भी भेज दीजिए क्योंकि मुझे उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। लेकिन अब की बार मेल से मत भेजिएगा क्योंकि पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ क्रुक हैं, यानी कि ठग हैं, चोर हैं और मेरे पैसे ले लेते हैं। यार इस तरह हमारी कहानी जो है वो एंड हो जाती है। देखा जाए तो यार इस कहानी की एंडिंग बहुत ही ज़्यादा आयरॉनिकल है, मतलब बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड है, क्योंकि जो लेंचो की हेल्प की थी पोस्ट मास्टर ने, लेंचो को तो उनका जो है उनके लिए ग्रेटफुल होना चाहिए था लेंचो को तो, लेकिन उल्टा वो जो है क्या करता है, उन पर ब्लेम लगाता है चोरी का। यार अपना फटाफट से इस चैप्टर की हम एनसीईआरटी को देख लेते हैं एक बार थरोली। यार यहाँ पर शुरुआत में यही बता रखा है कि लेंचो का घर कहाँ था, उसके फील्ड्स कैसे थे और उसके जो फील्ड्स हैं उन्हें बारिश की कितनी ज़्यादा ज़रूरत थी। फिर यहाँ पर यार यही सब हमको बता रखा है कि उसकी मदर उन, उन बच्चों की मदर उन्हें डिनर के लिए बुला लेती है। और जो है यहाँ पर देखो ह्यूज माउंटेन्स ऑफ क्लाउड्स, यानी कि यहाँ पर अब बारिश का जो सीन था, यानी बारिश जब आ गई थी डिनर के दौरान, दौरान वो बता रखा है। यहाँ पर यार एक मेटाफर यूज हुआ है ह्यूज माउंटेन्स ऑफ क्लाउड्स में। ह्यूज माउंटेन्स ऑफ क्लाउड्स का मतलब है बड़े बड़े पहाड़ों जैसे बादल, तो यहाँ पर मेटाफर यूज हुआ है, ये एक लिटरेरी डिवाइस है, ये आपको याद रखना है।
अब यार यहाँ पे ये बता रखा है कि लेंचो ने जो है मैंने हाईलाइट कर रखा है क्या कहता है वो रेन ड्रॉप्स को। These are not rain drops falling from the sky, they are new coins. The big drops are 10 cent pieces and the little ones are fives. यानी कि वो बड़ी रेन ड्रॉप्स को 10 सेंट के पैसे, अ, पीसेस और छोटी ड्रॉप्स को जो है वो 5 सेंट पीसेस कहता है। अ, यहाँ से फिर जो है एक, अ, देखो, suddenly a strong wind began to blow and along with the rain very large hail stones began to fall. यहाँ पर वो सीन हैगा जब जो है हेल स्टॉर्म स्टार्ट हो जाता है और लेंचो जो है वो सैड हो जाता है। अब यार यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट वर्ड यूज किया गया है फ्रोजन पर्ल्स हेल स्टॉर्म्स के लिए। फ्रोजन पर्ल्स क्यों? क्योंकि यार देखो जो बच्चे होते हैं ना उनके लिए हेल स्टोन्स ओले बहुत ज़्यादा फैसिनेटिंग होते हैं। इसी तरीके से जो लेंचो के सन्स हैं, जो लेंचो, लेंचो के बच्चे हैं, वो भी जो है इन ओलों को देख के बहुत ज़्यादा फैसिनेट हो जाते हैं और उनके लिए जो है ना वो एक मोतियों की तरह है उनके लिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं उन्हें देखने में, चमकीले, तो इसलिए इनके लिए वर्ड यूज़ किया गया है फ्रोजन पर्ल्स। अगर क्वेश्चन आता है कि why, uh, what is the meaning of the words frozen pearls, तो आप बता सकते हो कि this is used for, uh, the hail stones because hail stones are quite fascinating for the children, that is why this word is being used in the text. Okay, अब यार यहाँ पर देखो the corn was totally destroyed. इसके बाद उसकी जो है हेल स्टोन से, अ, कंप्लीट उसके फील्ड्स जो हैं डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और लेंचो बोलता है कि अगर टिड्डियों ने अटैक किया होता तब भी वो इतना नुकसान नहीं पहुंचाती मेरे फील्ड्स को। उसके बाद यार यहाँ पर ये बताया गया है there was a single help, help, uh, hope help from God. अभी भी यार उसके मन में एक आशा रहती है हेल्प फ्रॉम गॉड। उसके बाद ये देखो एक और मेटाफर यूज किया गया है, Lencho was an ex, uh, was an ox of a man, यानी कि वो बैल की तरह काम करता था अपने फील्ड में। यहाँ पर एक मेटाफर यूज किया गया है। जितने भी डिफिकल्ट वर्ड्स हैं ना यार वो आपकी बुक में साइड साइड, अ, में ऑलरेडी दे रखे होते हैं, फिर भी अगर बीच में कोई डिफिकल्ट वर्ड आएगा तो उसे मैंने मार्क कर रखा है। यहाँ पर जो है ये बताया गया है कि उसने अपने लेटर में क्या लिखा था। God he wrote, uh, if you don't help me my family and I will go hungry this year, I need 100 pieces in order to sow my field. वही सब है जो मैंने, अ, समरी में बताया था। अब यहाँ पर जो है पोस्ट मास्टर के बारे में बता रखा है कि वो एक फैट एमिएबल फेलो था और वो क्यों मैं हेल्प करता है लेंचो की, तो यहाँ पर आपको इसका आंसर मिलेगा what faith, I wish I had the faith of the man who wrote this letter. वो बोलता है कि काश मैं भी एक ऐसे आदमी का फेथ जीत सकता जो कि भगवान के साथ कॉरस्पॉन्डेंस स्टार्ट कर देते हैं, यानी भगवान को लेटर लिख रहा है, इतना ज़्यादा फर्म बिलीव है। अ, यहाँ पर यह बताया गया है कि how he collected money, post master ने 70 पीसोस कैसे इकट्ठे किए, तो उसने अपने फ्रेंड से पूछा, अपने, अ, एम्प्लॉय से पूछा, अपनी सैलरी का एक पार्ट दिया। अब यार ये लाइन इंपॉर्टेंट है कि again Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money, क्योंकि उसका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा था गॉड पर, इसी वजह से जो है उसे बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं हुआ और इसी वजह से वो एंग्री भी हो जाता है क्योंकि उसे पता था कि भगवान जो है कभी भी गलती नहीं कर सकते, वो मुझे पूरे पैसे ही भेजेंगे।
एंड में यार ये इंपॉर्टेंट लाइन है कि God of the money that I asked. इसमें क्या हो रहा है कि जो मैंने बताया था कि लेंचो जो है कंप्लेन करता है अपने लेटर में कि पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ ने मेरे पैसे जो है वो ले लिए हैं, मुझे रेस्ट ऑफ द मनी की बहुत ज़्यादा नीड है। अब यहाँ पे क्रुक्स का मतलब होता है डिसऑनेस्ट, ठग। यहाँ पे मैंने लिख भी रखा है, जो लेंचो है वो पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ को ठग बोलता है। इसी के साथ जो है आपका चैप्टर फिनिश हो जाता है। इस चैप्टर के जितने भी Important Question and Answers हैं उनका, उनकी जो पीडीएफ का लिंक है आपको नीचे मिल जाएगा अलॉन्ग विद नोट्स। तब तक यार सी have a nice day.